चलिए क्वेश्चन देखते हैं कि भारत का सबसे बड़ा रेलवे पुल अब्दुल बारी पुल बिहार में किस नदी पे है? तो आपका बिहार में देख लीजिए, भारत का सबसे बड़ा रेलवे पुल है जो कि कहाँ पे है? बिहार में है। और वो किस नदी पर है वो हमको बताना है। तो ऑप्शन है देख लीजिए, सोन नदी, गंगा नदी, कोसी नदी, ये सभी ऑप्शन है। तो आपका जो सही उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा सोन नदी। कौन सी नदी पे है? सोन नदी पे है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बॉयज एसोसिएशन की स्थापना कहाँ हुई थी? तो बॉयज एसोसिएशन की जो स्थापना है वो बॉयज एसोसिएशन की जो स्थापना है वो दरभंगा में हुई थी। कहाँ पे हुई थी? दरभंगा में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संसद द पावर ऑफ संसद के दोनों सदनों को बुलाने की शक्ति किसके पास है? तो संसद के जो लोकसभा और राज्यसभा जो दो सदन है उसको बुलाने की शक्ति किसके पास है? तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा डी नंबर, प्रेसिडेंट के पास है। किसके पास है? प्रेसिडेंट के पास। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बिहार में नवादा संग्रहालय की स्थापना कब की गई थी? तो 125 का जो सही उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा ए नंबर, उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी में हुई थी। 125 का ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बिहार में संविधान में पंचवर्षीय योजना की अवधारणा कहाँ से ली गई है? पंचवर्षीय जो योजना है भारत के संविधान में वो मिस कौन सी देश से ली गई है? कौन सी मतलब देश से ली गई है? तो आपका जो सही उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा रूस, रसिया से ली गई है। कहाँ से ली गई है? रसिया से ली गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बिहार राज्य में उत्तर दिशा में कौन सा देश है? तो उत्तर दिशा में है जो कि नेपाल है। बिहार के उत्तर में कौन है? नेपाल है। एक बार फिर से देख लीजिए, बिहार के उत्तर में नेपाल है, दक्षिण में झारखंड है, पश्चिम में पश्चिम में आपका यूपी है और पूरब में वेस्ट बंगाल है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बिहार राज्य की पश्चिमी सीमा में कौन सा राज्य लगा हुआ है? तो पश्चिमी सीमा अभी ही हम ऊपर बताए हैं, हाँ, पश्चिम में है जो कि यूपी है। कौन है? यूपी है। पूरब में बंगाल है। पश्चिम में यूपी है तो पूरब में बंगाल है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, एक सौ उनतीस नंबर। बिहार में साइमन कमीशन के बहिष्कार के संयोजक कौन थे? Who was the organiser of the boycott of Simon Commission in Bihar? तो आपका जो सही उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा डी नंबर, देवकी नंदन। डी आपका सही उत्तर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बिहार में सर्वाधिक लोकप्रिय सुल्तान कौन थे? Who was the most popular sultan in Bihar? तो आपका जो सही उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा शेर शाह सूरी। और शेर शाह सूरी की मकबरा कहाँ पे है? सासाराम में। ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बिहार में रेल कब शुरू हुई थी? बिहार में रेल कब शुरू की गई थी? तो आपका जो सही उत्तर है वो हो जाएगा बी नंबर, 131 का बी आपका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बिहार में राष्ट्रीय चेतना के जागरण के क्या कारण थे? सो 132 का जो सही उत्तर हो जाएगा वो आपका डी नंबर हो जाएगा, उपयुक्त सभी। Spread of western education, administrative policy of British government and भावी आंदोलन अठारह सौ सत्तावन की क्रांति इत्यादि। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसका आपका जो सही उत्तर हो जाएगा वो डी नंबर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बिहार में राज्यसभा की कितनी सीटें हैं? तो राज्यसभा, राज्यसभा की कुल जो सीट है बिहार में वो आपका सोलह नंबर, सॉरी सोलह है। कितनी है? सोलह है। और जब लोकसभा के पूछा जाएगा तो कितना है? चालीस है। राज्यसभा की कितनी है? सोलह। मिस आपका जो सही उत्तर डी नंबर हो जाएगा। लेकिन जब लोकसभा पूछा जाएगा तो लोकसभा में आपका जो सीट है बिहार का वो चालीस है। अगर वही विधानसभा पूछा जाएगा तो दो सौ तैंतालीस सीट है जो कि बिहार विधानसभा की है। निम्नलिखित में से किस आंदोलन के दौरान बिहार के देव देवघर में गोल्डन लीग की स्थापना की गई थी? किस आंदोलन के दौरान गोल्डन लीग की स्थापना की गई थी? गोल्डन लीग की स्थापना कहाँ पर हुआ था? देवघर में हुआ था। उस टाइम बिहार में ही था देवघर, अभी झारखंड में है। चलिए स्वदेशी आंदोलन के टाइम। गोल्डन लीग की स्थापना देवघर में कब हुई थी? जब स्वदेशी आंदोलन था उस टाइम। आपका जो सही उत्तर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बिहार में ब्रिटिश विरोधी संघर्ष के दौरान फ्रेडरिक एंगल्स ने किस, किसकी छापामार युद्ध की मुक्त कंठ से प्रशंसा की? During the anti-British struggle in Bihar, whose guerrilla warfare did Frederick Engels freely praise? तो आपका जो सही उत्तर हो जाएगा 135 का वो हो जाएगा वीर कुंवर सिंह तथा अमर सिंह। ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। 136 नंबर, गदर क्रांति छिड़ने का सबसे महत्वपूर्ण कारण था। Main cause of the beginning of Ghadar movement was. तो गदर क्रांति छिड़ने का सबसे महत्वपूर्ण क्या कारण था? इसका जो सही उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका बी नंबर। कौन सा नंबर हो जाएगा? B number. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी आर्थिक गतिविधि भारत में अधिकतम लोगों को रोजगार देती है? तो सबसे ज़्यादा जो रोजगार देती है भारत में वो है आपका कृषि। सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। 138 का देख लीजिए, बिहार में प्रति हजार पुरुषों पर महिलाओं की सबसे कम संख्या वाला जिला है। तो आपका जो सही उत्तर हो जाएगा, सबसे ज़्यादा गोपालगंज में है, सबसे कम इसका जो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा मुंगेर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इंडियन अनरेस्ट के लेखक कौन थे? तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा D number, Valentine Chirol. Next question है कि भागलपुर ताम तामपत्र शिलालेख निम्नलिखित में से किस राजवंश से संबंधित है? तो आपका जो सही उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा सी नंबर, पाल वंश से संबंधित है। कौन से वंश से संबंधित है? पाल वंश। नेक्स्ट है कि बिहार में तुर्क शासन का युग शुरू कब से हुआ था? तो तुर्क शासन का जो युग शुरू हुआ था वो 1203 ईस्वी में, इसीलिए आपका बी आपका सही उत्तर हो जाएगा, बी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वैदिक काल में बिहार का सबसे पहला उल्लेख किस वेद में मिलता है? तो बिहार का उल्लेख है जो कि अथर बेड में मिलता है। आपका बी करेक्ट आंसर हो जाएगा, 142 का बी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बिहार में जयप्रकाश नारायण अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्था किस शहर में है? तो 143 का जो आपका सही उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा भागलपुर में नहीं है, गया में भी नहीं है, मुजफ्फरपुर में भी नहीं है। चलिए और ऑप्शन देखते हैं। पटना में है। डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मानव शरीर के किस अंग को शरीर का रासायनिक कारखाना कहा जाता है? केमिकल फैक्ट्री कहा जाता है। बॉडी में कौन सा पार्ट है? तो आपका 144 का जो सही आंसर हो जाएगा वो सी हो जाएगा, लीवर को कहा जाता है। लीवर को केमिकल फैक्ट्री किसको कहा जाता है? लीवर को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बिहार में ग्रीष्म काल की अवधि होती है। The period of summer in Bihar is March से लेकर मध्य जून तक, उसके बाद मानसून आ जाता है। डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा 145 का डी नंबर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बिहार में कौन सी फसल खरीफ में नहीं बोई जाती है? तो आपका जो सही उत्तर हो जाएगा 146 का वो हो जाएगा डी, आलू नहीं बोई जाती। आलू पता ही होगा कब बोया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है बिहार में कौन सी फसल उगाई जाती है? इसमें देखकर आपको बताना है कि कौन सी फसल है जो कि बिहार में उगाई जाती है। खरीफ उगाई जाती है, रबी भी उगाई जाती है, जायद भी उगाई जाती है। डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, डी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा वन्य जीव अभयारण्य बिहार में सबसे बड़ा है? Which of the following wildlife sanctuary is the largest in Bihar? बताइए। तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा 148 का कैमूर, कैमूर सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बिहार में किसान सभा का गठन किस वर्ष हुआ था? बिहार में जो किसान सभा का वो बी आपका करेक्ट हो जाएगा, उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में हुआ था। कब हुआ था? उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में। बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
बिहार में किसको बिहार शरीफ कहते हैं? बिहार में बिहार शरीफ किसको कहते हैं? तो डी आपका सही उत्तर हो जाएगा, उदंतपुरी को कहते हैं, डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार में बिहार में अजगैबीनाथ मंदिर कहाँ पे स्थित है? तो आपका जो सही उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा दो, सुल्तानगंज में। कहाँ पे है? सुल्तानगंज में। बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में प्रथम मुगल सम्राट था, कौन था? तो मुगल सम्राट है जो कि बाबर था। सी आपका सही उत्तर हो जाएगा, सी नंबर। चलिए, भारत में संविधान किस वर्ष लागू हुआ था? ये तो काफ़ी इजी क्वेश्चन है, 1950 में हुआ था। कब हुआ था? 1950 में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बिहार में फाग राग के गीतों की रचना किसने की थी? तो आपका जो सही उत्तर हो जाएगा वो ए ए नंबर हो जाएगा, नव नवल किशोर सिंह ने किया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन कनिष्क के राजवैद्य थे? 155 का जो आपका सही उत्तर हो जाएगा, वसुमित्र नहीं है, नहीं नागार्जुन है। आपका सही उत्तर हो जाएगा सी नंबर, चरक। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बिहार प्रांतीय सम्मेलन का दूसरा अधिवेशन कहाँ पर था? बिहार प्रांतीय सम्मेलन का जो द्वितीय अधिवेशन था वो था भागलपुर में। कहाँ पर था? भागलपुर में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बिहार प्रांतीय किसान सभा का गठन मतलब कौन सी ईस्वी में हुआ था? तो आपका जो सही उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा मार्च उन्नीस सौ उनतीस में हुआ था। कब हुआ था? मार्च उन्नीस सौ उनतीस में किसान सभा का गठन किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बिहार के श्री बिहार के केसरी किसे संबोधित किया जाता है? तो बिहार केसरी से कौन जाना जाता है? तो डॉक्टर श्री कृष्ण 158 का सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लॉर्ड कर्जन द्वारा प्रकल्पित विक्टोरिया मेमोरियल कौन से शहर में है? तो 159 का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो बी हो जाएगा, कोलकाता में है। कहाँ पे है? कोलकाता में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, लक्षद्वीप स्थित है कहाँ पे है? 160 के आपका सी हो जाएगा, अरब सागर में है। लक्षद्वीप कहाँ पे है? अरब सागर में है। 160 का आपका सी नंबर हो जाएगा। चलिए अब 161 देखते हैं।
Which Sultan met the famous sant of Bihar Sheikh Ahmad? तो आपका जो सही उत्तर हो जाएगा एक सौ इकसठ का वो हो जाएगा D number, Firoz Tughlaq. Firoz Tughlaq correct answer हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बिहार के प्रशासन को चलाने के लिए अंग्रेज निरीक्षक नियुक्त किया गया था। तो एक सौ बासठ का ए हो जाएगा सेवनटीन सिक्सटी नाइन में। बिहार में के प्रथम महाकवि कौन है? तो बिहार का जो प्रथम महाकवि हैं वो हैं विद्यापीठ। डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? D number. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एशिया के सबसे लंबी नदी कौन है? एशिया की सबसे नदी लंबी नदी, भारत की नहीं, एशिया का पूछ रहा है, तो ये आपका डी नंबर हो जाएगा। डी नंबर हो जाएगा आपका सही, चाइना में है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बिहार के किस शहर में ग्लाइडिंग क्लब है? तो एक सौ पैंसठ का आपका जो सही उत्तर हो जाएगा, सॉरी डी नहीं हो जाएगा, सी नंबर हो जाएगा। कहाँ पे है? पटना में है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बिहार के किस जिले में होम रूल का प्रचार नहीं हुआ? बिहार के किस जिले में होम रूल का प्रचार नहीं हुआ था? तो सी नंबर चंपारण में नहीं हुआ था। भारत के पहले मुख्य चुनाव आयुक्त आयुक्त थे, पहला chief election commission of India first. तो आपका जो सही उत्तर हो जाएगा, काफ़ी इजी क्वेश्चन है ये। चलिए ए नंबर हो जाएगा सुकुमार सेन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बिहार के किस क्षेत्र में मैथिली भाषा बहुला बहुलता में मतलब बहुत ज़्यादा प्रचलित है, बहुत ज़्यादा बोली जाती है, कौन से क्षेत्र में? तिरहुत क्षेत्र में सबसे ज़्यादा बोली जाती है। तो 168 का जो आपका सही उत्तर हो जाएगा वो बी नंबर हो जाएगा, तिरहुत। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार में के असहयोग आंदोलनकारी मौलवी मोहम्मद शफ़ी किस जिले से संबंधित थे? 169 का आपका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो बी नंबर हो जाएगा, मुजफ्फरपुर।
बिहार की सबसे बड़ी परियोजना कौन सी है? बिहार की सबसे बड़ी परियोजना है गंडक परियोजना। गंडक प्रोजेक्ट है जो कि बिहार के सबसे बड़ी परियोजनाएँ हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में सिपाही विद्रोह की शुरुआत कहाँ पे हुई थी? तो सिपाही विद्रोह मेरठ में हुई थी। कहाँ पे हुई थी? मेरठ। बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बिहार का राजकीय पक्षी, राजकीय पक्षी कौन है? गोरैया है। डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बिहार का प्रमंडल है कितना? नौ है। कितना है? नौ। सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। पूर्वोत्तर भारत में स्थानांतरण कृषि को झूम के रूप में जाना जाता है। सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। किसके रूप में जाना जाता है? झूम के रूप में। नेक्स्ट क्वेश्चन की बहार खां लोहानी किस वर्ष बिहार का शासक बना? तो बहार खां लोहानी है जो कि 1522 में बना था। ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस जैन तीर्थंकर ने मंदार पहाड़ी पर निर्वाण प्राप्त किया? तो 176 का जो आपका आंसर होगा वो हो जाएगा बी नंबर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सी बात भक्ति आंदोलन और सूफी आंदोलन में सा, साझी नहीं है? मीन्स कॉमन नहीं है, साझी मीन्स कॉमन नहीं है। तो 177 के आपका बी हो जाएगा, मूर्ति पूजा। चलिए यहीं पर ख़त्म चल करते हैं और आपका नेक्स्ट वीडियो पार्ट फोर कल आएगा। चलिए धन्यवाद।